दिन जहाँ एक घंटे के रास्ते की वजह से हमारा पूरा दिन टूट जाता था, जहाँ से यहाँ से मेंढर मेंढर से फिर ऊपर कितना आप
फिर जो रोड मेंढर से बीजी जाती है उसकी तो बुरी हालत है। वो तो माल मवेशी के लिए भी नहीं है हमारे, इतना ख़राब रास्ता है। यहाँ से हमें अगर बाई the ये रोड बंद थी हमारी तो हमें यहाँ से घूम के जाना पड़ता है, तीन घंटे लगते थे वहाँ तक। तीन घंटे में हम यहाँ से नौशहरा पहुँच जाते हैं या सुंदरबनी पहुँच जाते हैं।
20 दिनों के बाद जड़ावाली गली से लेकर भिम्बर गली तक जो Poonch के National Highway का स्ट्रेच है उसे खोल दिया गया है। आए जड़ावाली गली में आम लोगों से जानते हैं कि जब National Highway बंद था तब उन्हें कितनी दिक्कत आ रही थी और अब National Highway खुलने के बाद कितनी बड़ी राहत ये उन लोगों के लिए है। क्या नाम है आपका?
मारूफ कटारिया।
मुझे बताएं कि जब से ये Poonch के National Highway का ये स्ट्रेच बंद था कितनी दिक्कतें आ रही थी आपको इसकी वजह से?
कि जब से ये रोड बंद है, एक तो दिक्कत आ रही है, मेंढर का रास्ता जो है बहुत ही निहायत ही ख़राब है।
कितने सालों से ख़राब है?
ये कम से कम जब से हम यहाँ पे National Highway हमारी खुलती थी हम जाते थे, उस पर हम गए नहीं कभी। तो जब से ये खोला हम देखा है बहुत काफ़ी सालों से इस रोड की खस्ता हालत है और सरकार की टोटल तवज्जो नहीं है। तो इस रास्ते के बंद होने से हमें एक नुकसान हुआ है, हमारे दो तीन गाँव हैं जहाँ पे पानी की बहुत बड़ी दिक्कत है, क्योंकि पीएचई की लाइन टूटी हुई है, वहाँ पे ऑपरेशन चल रहा है, तो पीएचई के कोई भी मुलाजमीन वहाँ पे जाने के लिए तैयार नहीं है।
तो साथ ही में ये National Highway जब अब जब खुल गया है तो अब इसी रास्ते से लोग जाया करेंगे। आपको लगता है कि आपके जो लीडर अभी तक रहे हैं, किसी ने कभी सोचा कि मेंढर के रास्ते को भी बना लिया जाए कि Poonch आने के लिए एक रास्ता तो है, कम से कम एक दो और रास्ते ठीक हो?
देखिए, जैसे हाईवे की चलते हुए उन रास्तों को कहीं तवज्जो नहीं दी गई, क्योंकि मेन रास्ता जो Poonch के लिए अटैचमेंट है, मुगल रोड के यही जाता है, श्रीनगर में जाता है, हर जगह रास्ता यही जाता है। तो इस पर बात यह है कि कहीं कहीं नाकामी रही है हमारे लीडरों के, जिन्होंने तवज्जो नहीं दिया। हालांकि चलते हैं वो रास्ता बॉर्डर लाइन एरिया है, उसको ज़्यादा ठीक होना चाहिए था, यहाँ पे बेहतर है। तो हमारा ये जो भी हाईवे खुल गया, इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया जल्दी खोलने के लिए। कम से कम बीस दिन दिक्कत हुई है हमारे आवाम को, और गाड़ियों का पेट्रोल भी आपको पता है जैसे कितनी हाई रेंज पे जा रहा है, तो उसके लिहाज से देखते हुए बहुत बहुत अच्छा हुआ हमारे जो जितनी जल्दी रोड खुल गया तो इससे हमें बेनिफिट होगा। कम से कम हमारा पूरा दिन जहाँ एक घंटे के रास्ते की वजह से हमारा पूरा दिन टूट जाता था, जहाँ से यहाँ से मेंढर, मेंढर से फिर ऊपर कितना आप आपने भी कल चैनल में दिखाया फर्स्ट टाइम, तो हम सोचते हैं आपके चैनल के फर्स्ट टाइम दिखाने से ये जो है ये बात शायद गवर्नमेंट तक जाएगी और हमारे जो लीडर हैं इस पर तवज्जो देंगे, इस रास्ते को ठीक करने की कोशिश करेंगे।
मुझे बताइए, National Highway तो अब खुल गया है, आम लोग जिनको Poonch आना है वो तो पहुंच जाएंगे, लेकिन मेंढर के लोगों को तो अभी अभी भी दिक्कत है क्योंकि उनका रास्ता वही है। तो आपको लगता है कि अब मेंढर के लोगों के लिए कम से कम सरकार ये सोचेगी कि उस रास्ते को बनाया जाए?
वो तो काफ़ी टाइम से पहले वो ख़राब ही है, क्योंकि दो तीन साल पहले भी हम उस रास्ते से एक बार गए थे तो वो उस वक्त भी ख़राब था, तो उस पर तो कोई तवज्जो दी नहीं जा रही है। तो उनको रहती है परेशानी, जो बॉर्डर के लोग हैं, मेंढर के लोग हैं, उनको ज़्यादा परेशानी उस रास्ते।
मेंढर के लोगों को परेशानी है,
मेंढर के लोगों को तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना, ये जड़ांवाली से जो मेंढर रोड जाती है, इस पर अभी लुक जो है थोड़ी उन्होंने वो ब्लैक टॉपिंग की है, लेकिन उसमें भी अभी खड्डे पड़ गए हैं, वो दो दो महीने में उसको ठीक ही हुए। लेकिन दो महीने के अंदर अंदर उसमें खड्डे हो गए फिर जो रोड मेंढर से बीजी जाती है उसकी तो बुरी हालत है। उसमें
मुझे बताएं, जब सड़कें आपके इलाके में नहीं है तो आप वोट किन लीडरों को देते?
वो तो माल मवेशी के लिए भी नहीं है हमारे। जो रास्ता वो जो वो जा रहा है मेंढर से ऊपर बीजी के लिए, वो तो हमारे माल मवेशी के लिए भी नहीं है। इतना ख़राब रास्ता है। यहाँ से हमें अगर बाई the ये रोड बंद थी हमारी तो हमें यहाँ से घूम के जाना पड़ता है, तीन घंटे लगते थे वहाँ तक। तीन घंटे में हम यहाँ से नौशहरा पहुँच जाते हैं या सुंदरबनी पहुँच जाते हैं। तो इसमें बड़ी हमें दिक्कतें आई हैं, इसलिए मेरा ये सरकार से कहना है, आपसे कहना है कि ये हमारी आवाज़ जो है ये ऊपर तक पहुँचनी चाहिए कि ये रोड जो है हमारी ये रोड ये ठीक होनी चाहिए। हम लोग लोगों को ये जितने भी लोग ये ऊपर पिछड़े हुए लोग हैं यहाँ के, इन इन्होंने वोट दिए हैं इनको।
वही मैंने कहा, अगर सड़कें आपके इलाके में बनी नहीं है तो आप वोट लीडरों को किस किस बात पर देते थे?
क्या करें फिर, देने पड़ते हैं वोट तो देना पड़ता है।
उसके बाद लीडर कभी आते थे पूछने के लिए कि आपका कोई काम हुआ?
हम हमने वोट दिए नेशनल कॉन्फ्रेंस को, हमारे लीडर थे पहले जावेद राणा साहब, तो अभी तो नहीं है वो, लेकिन हमने वोट दिए उन्होंने लोगों के काम।
उन्होंने सड़क नहीं बनवाई।
ये सड़क सड़क भी बनवाई है उन्होंने, ऐसी नहीं है सब जगह बनवाई है उन्होंने, लेकिन ब्लैक टॉपिंग जो है वो रही है, वो करेंगे फिर भी, ऐसी बात नहीं, वो काम कर रहे हैं अभी भी लोगों के, ऐसी बात नहीं है कोई भी। तो चलो देखेंगे, वो तो बाद में की बात है ना, फिर वो देखेंगे वो क्या करना है क्या नहीं करना है।
तो दोबारा उन्हीं को वोट देंगे?